दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको आकर्षण के नियम को इस्तेमाल करने की एक ऐसी विधि को बताने जा रहे हैं जिसका इस्तेमाल करके आप ब्रह्मांड को एक मजबूत स्पंदन भेज सकते हैं, जिससे ब्रह्मांड आपकी इच्छाओं को जल्द से जल्द पूरा कर देगा। तो दोस्तों, मेरा आग्रह है कि इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखिए, क्योंकि क्या पता आपको मेरी कौन सी बात अच्छी लग जाए और आपका अवचेतन मन उसे स्वीकार कर ले, जिससे आपका जीवन ही बदल जाए। दोस्तों, मेरा मानना है कि व्यर्थ की जिंदगी जीने के लिए हजारों ज्ञान चाहिए, परंतु एक ज्ञान आपकी पूरी जिंदगी बदलने के लिए काफी होता है। तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, मैं कहना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो में खोलने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।
दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी प्रक्रिया बताने जा रहे हैं जिससे आप प्रतिदिन केवल थोड़ा समय लगाकर स्वास्थ्य, जीवन शक्ति, समृद्धि, अन्य लोगों से सकारात्मक चर्चा आदि जैसे अनुभव प्रदान करने वाली सभी मनपसंद बातों का उद्देश्य आकर्षण कर सकते हैं। दोस्तों, इससे आप में बहुत बड़ा परिवर्तन आएगा। इच्छा रखते ही प्राप्त करने से आपको न केवल स्वयं सृजित वस्तु को प्राप्त करने का लाभ मिलेगा, बल्कि साथ ही आपको ऐसा नवीन दृष्टिकोण मिलेगा जिससे आपकी इच्छाओं का रूप बहुत अलग हो जाएगा। इस तरह आप उन्नति व विकास को प्राप्त कर सकेंगे। दोस्तों, आपको प्रतिदिन इस रचनात्मक कार्यशाला को कम से कम 15 मिनट और अधिक से अधिक 20 मिनट या 30 मिनट करिए। इससे प्रतिदिन एक ही स्थान पर करना अनिवार्य नहीं है, लेकिन उस स्थान पर कोई आपका ध्यान भंग न करे, ऐसे स्थान को आपका चुनाव करना है। दोस्तों, आपको ऐसे स्थान का चुनाव करना है जहां आप इतनी स्पष्टता से विचार कर सकें कि आपका आंतरिक अस्तित्व इसके प्रति पुष्टिकारक प्रतिक्रिया देने लगे। आपको ऐसे स्थान का चुनाव करना है जहां पूर्ण शांति का आप अनुभव कर सकें, जिससे आपका चेतन और अवचेतन मन ब्रह्मांड के साथ अपने बातों को भेज सके। दोस्तों, इस प्रक्रिया को शुरू करने से पूर्व यह आवश्यक है कि आप प्रसन्नचित्त हों, क्योंकि यदि आप अप्रसन्न या भावना शून्य होंगे तो आकर्षण शक्ति की अनुपस्थिति में इस कार्य का कोई महत्व नहीं होगा। दोस्तों, प्रसन्नचित्त से हमारा मतलब ऊपर नीचे कूदने वाली उत्तेजना से नहीं है। इससे हमारा अर्थ उस उत्साह, हल्की एवं ऐसी संवेदना से है जहां सब अच्छा लगता है। इसलिए हमारा सुझाव होगा कि आप जिस चीज में प्रसन्नता अनुभव करते हों वही करें। आप सभी के लिए इसकी अलग विधि होगी। जैसे आप गाना सुन के उत्साह अनुभव कर सकते हैं। आप में से कुछ लोग पशुओं से बातचीत करके, कुछ लोग बहते पानी के समीप बैठकर, कुछ लोग पहाड़ों पर घूमकर, इस तरीके से कई स्थान पर लोग उत्साह का अनुभव कर सकते हैं। और जब आप एक बार सुखद अवस्था में आने पर बैठ जाएं, आप इस ध्यान की शुरुआत कर दें। इस ध्यान में आपका कार्य होगा अपने वास्तविक जीवन के अनुभवों से जमा किए डेटा को आत्मसात करना।
आपका काम यह है कि आप इस डेटा को एकत्रित करें, अपनी ऐसी तस्वीर निर्मित करें जो आपको संतोषप्रद व अनुकूल लगती हो। आपकी ध्यान अवस्था के बाहर का अनुभव आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि दिन भर आपके अपने काम पर जाने, घर पर काम करके लौटने तथा अपने जीवन साथी व मित्रों तथा बच्चों अथवा माता पिता से बातचीत करने जैसे कार्य करते समय यदि आप कार्यशाला में उपयोग हेतु डेटा जमा करने की दृष्टि से चीजों का निरीक्षण करेंगे तो आपको अपना प्रत्येक दिन आनंद पूर्वक लगेगा। दोस्तों, क्या आप कभी अपनी जेब में पैसे होने पर कुछ खरीदने की मंशा से बाजार गए हैं? वहां आपको ऐसी बहुत सी चीजें दिखेंगी जिन्हें आप खरीदना नहीं चाहते होंगे। आप अपनी इच्छित वस्तु की खोज में होते हैं जिसे आप धन देकर प्राप्त कर सकें। हम चाहते हैं कि आप अपने जीवन के दैनिक अनुभवों को भी इस तरह देखें कि आप भरी हुई जेब को जमा किए जा रहे हैं। जैसे मान लीजिए कि आपने एक ऐसे व्यक्ति को देखा जो बहुत प्रसन्नचित्त है। उस बात को आप अपने ध्यान के समय याद करें। यदि आप ऐसे व्यक्ति को देखे हैं जो आपका मनपसंद वाहन चला रहा हो तो उसे भी ध्यान करते समय आप अनुभव करें, उसे सोचें। आपको ऐसी आजीविका दिखती है जो आप अपनाना चाहते हैं, अर्थात उसे देखकर आपको खुशी मिलती है, तो उसे भी याद करें और ध्यान के समय आप इसका मनन करें। दोस्तों, जब भी आप अपनी बाहरी जीवन में ऐसी कोई चीज देखते हैं जिसे देखने पे आपको सुख का अनुभव होता है, आपको अच्छा महसूस होता है, तो उसे आप अपने चेतन मस्तिष्क में जमा कर लें और ध्यान करते समय उस चीजों को अपने मस्तिष्क में ले आएं। आप जिन भी चीजों को प्राप्त करना चाहते हैं उसे आप अपने जीवन अनुभव में शामिल करना चाहते हैं तो उस चित्र को आप अपने कल्पित मानसिक बैंक में जमा कर लें। इसके बाद जब आप ध्यान करने बैठें तो उस चित्र को आत्मसात करना आरंभ कर दें। ऐसा करते समय आप स्वयं को अपनी मनपसंद वस्तु को अनुभव करने तथा स्वयं को प्रसन्नता प्रदान करने वाले सार को ग्रहण करती तस्वीर निर्मित करेंगे। यदि आप अपने इन वास्तविक कार्यों की करने की क्षमता प्राप्त कर लें तब आप कुछ भी करें। अपने आसपास अपने ध्यान में उपयोग करने की आकांक्षा से अपनी मनपसंद चीजों को खोजें। जहां आप जिसे आकर्षित करना चाहते हो उसका अपनी कल्पना द्वारा निर्माण करें। तब आप समझेंगे कि ऐसा कुछ भी नहीं है जो आप नहीं कर सकते हैं और ऐसा कुछ भी नहीं है जो आप न बन सकें या प्राप्त करने में सक्षम न हों। दोस्तों, जब आप स्वयं को आनंदित महसूस कर रहे हैं और अपने ध्यान की अवस्था में बैठे हैं तो आपको अपने ध्यान में जो करना है मैं उसको बता रहा हूँ। आपको इसको अपने मन में लाना है कि मुझे यहाँ होना अच्छा लग रहा है, मैं इस समय की शक्ति व मूल्य को जानता हूँ, मुझे यहाँ बहुत अच्छा लग रहा है।
मैं स्वयं को संपूर्ण पैकेज के रूप में देख रहा हूँ, ऐसा जैसा मैं बनना चाहता हूँ, और निश्चित तौर पर यह पैकेज मेरी इच्छा को पूरा करेगा। मैं अपनी बनाई इस तस्वीर में ऊर्जा से भरपूर हूँ। मैं स्वयं को कार में घुसते, निकलते, बिल्डिंग में प्रविष्ट होते तथा बाहर निकलते, कमरे में आते जाते, चर्चा शुरू व खत्म करते तथा जीवन के अनुभवों को भोगते बीतते देख रहा हूँ। मैं स्वयं को बिना किसी प्रयास के सहज व प्रसन्नतापूर्वक प्रभावित होते देख रहा हूँ। मैं केवल उन्हीं की ओर आकर्षित हूँ जो मेरी वर्तमान आकांक्षाओं से सामंजस्य रखते हों। मैं अपनी इच्छा के प्रति हर क्षण अधिक से अधिक स्पष्ट होता जा रहा हूँ। जब मैं अपने वाहन पर किसी स्थान पर जाता हूँ तो मैं वहाँ स्वस्थ, तरोताजा व समय पर पहुँच जाता हूँ तथा मुझे वहाँ जो कुछ भी करना है मैं उसके लिए पूरी तरह तैयार रहता हूँ। मैं स्वयं को वही कपड़े पहनते देख रहा हूँ जैसा मैं चाहता हूँ। मैं जान गया हूँ कि जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में मेरी संभावनाएं अनंत हैं। मेरे पास ऐसा बैंक अकाउंट है जिसमें अनंत राशि है और मुझे जीवन के अनुभवों को समझते हुए यह जानकर अत्यंत प्रसन्नता हो रही है कि अपने चयन को प्राप्त करने के लिए मेरे पास धन की कोई कमी नहीं है। मेरे निर्णयों का आधार केवल मेरी इच्छा या अनिच्छा है, न कि उन्हें खरीदने का मेरा सामर्थ्य, क्योंकि अब मैं जानता हूँ कि मैं वह चुंबक हूँ जो कभी भी कितनी भी समृद्धि, स्वास्थ्य व रिश्तों को चुनकर उन्हें आकर्षित कर सकता हूँ। मैं पूर्णता व निरंतर प्रचुरता का चयन कर रहा हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि ब्रह्मांड में कभी भी न समाप्त होने वाली प्रचुरता है। इस प्रचुरता को अपनी ओर आकर्षित करके मैं किसी अन्य को वंचित नहीं कर रहा हूँ। यह सभी के लिए पर्याप्त मात्रा में मौजूद है। इसे पाने की कुंजी केवल इतनी है कि प्रत्येक व्यक्ति इसे समझे और इसकी इच्छा करे, तब हर कोई इसे आकर्षित कर सकेगी। मैं जानता हूँ कि मुझ में इसे आकर्षित करने की शक्ति है और मैं जब चाहूँ तब ऐसा कर सकता हूँ। जब भी कोई वस्तु पाने का विचार बनाता हूँ, धन अपने आप मेरी ओर प्रवाहित होता है। इसलिए मेरे लिए प्रचुरता व समृद्धि की असीमित आपूर्ति उपलब्ध है। दोस्तों, ध्यान में आपको और चीजें सोचनी है, जैसे जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में मेरे लिए प्रचुरता मौजूद है। मैं उन लोगों से घिरा हूं जो मेरी ही तरह विकसित होना चाहते हैं, जिन्हें मैंने ही अपनी इच्छा से अपनी ओर बुलाया है। वे जो कुछ भी बनना या करना चाहते हैं वे चाह सकते हैं, और उन्हें यदि ऐसा कुछ भी चुनना होगा जो मुझे पसंद नहीं है तो वो मेरे अनुभव में शामिल नहीं होगा। मैं स्वयं को अन्य लोगों से चर्चा करते देख रहा हूँ। मैं स्वयं को बोल, हंस व आनंदित देख रहा हूँ। दूसरों में जो सर्वोत्तम है उसका आनंद स्वयं को लेते तथा जो मुझ में सर्वोत्तम है उसका आनंद उन्हें लेते देख रहा हूँ। हम सभी एक दूसरे की सराहना कर रहे हैं। हम में से कोई भी दूसरे को अवांछित बातों की आलोचना या उन पर ध्यान नहीं दे रहा है।
मैं स्वयं को स्वस्थ देख रहा हूँ। मेरे पास अनंत समृद्धि है। मैं स्वयं को जीवन में सबल देखकर इस भौतिक जीवन के अनुभव की फिर से सराहना कर रहा हूँ, जिसे मैं इतना चाहता था कि मैंने इस भौतिक अस्तित्व में आने का निर्णय किया है। भौतिक अस्तित्व होना गौरवपूर्ण है, क्योंकि मैं अपने भौतिक मस्तिष्क से निर्णय लेने की सार्वभौमिक आकर्षण के नियम की शक्ति का उपयोग करता हूँ और इसी आश्चर्यजनक अस्तित्व के कारण मैं अधिक से अधिक को आकर्षित कर पाता हूँ। यह बहुत अच्छा एहसास है, यह बहुत आनंददायक है, मुझे यह बहुत पसंद है। दोस्तों, इनमें से चुनी हुई बातों को आप प्रतिदिन 15 से 20 मिनट और ज़्यादा हो सके तो 30 मिनट तक आपको प्रतिदिन उठने के बाद और सोने से पहले आपको अपने ध्यान में इसे रखना है और आपको ऐसी जगह का चुनाव करना है जहां आपको कोई डिस्टर्ब न करे। आपको परिणाम जल्द ही मिलने लगेंगे। इस नियम को आपको कम से कम 41 दिन तक करना है। उसके पहले आप ये मत सोचिए कि आप में क्या परिवर्तन आ रहे हैं। रोज आप परिवर्तन का एहसास करिए, सिर्फ ध्यान में। ध्यान से उठने के बाद आप उसको जीने का एहसास करिए। आप एहसास करिए कि आपके साथ ये घटित हो रहा है। आप 41 दिन बाद और हो सकता है उसके पहले ही आपके साथ वो चीज़ें घटित होने लगें। दोस्तों, इस क्रिया को करने के बाद अगर आपको कुछ भी अच्छा महसूस होता है, अगर आपको थोड़ा सा भी सफलता मिलता है, तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।